4G SCHOOL के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। आठवीं जमात, मजमून Geography, सबक नंबर दो, Zameen ka androni hissa. इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इससे अगले सबक की नोटिफिकेशन हासिल हो सके। तो चलिए आज के इस वीडियो की इब्तिदा करते हैं। ज़रा याद कीजिए, पिछली जमात में आपने चट्टानों की किस्में, आतिश फिशा और ज़लज़ले के बारे में मालूमात हासिल की थी। इस पर मुनहसिर दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब दीजिए। ज़लज़ला आता है यानी वाकई क्या होता है? आतिशी चट्टानें कैसी बनती हैं? आतिश फिशा किसे कहते हैं? आतिश फिशा फटने से कौन सी चीज़ें बाहर फेंकी जाती हैं? ये चीज़ें कौन सी शक्ल में होती हैं? ये चीज़ें गर्म होती है या सर्द और क्यों? इन तमाम सवालात के जवाबात आपको ढूंढना है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। आधा लीटर दूध गर्म कीजिए। दूध गर्म होकर उबलने लग जाए तो गर्म करना बंद कर दीजिए। अब दूध के बर्तन पर ढक्कन रख दीजिए। तजुर्बे का अगला हिस्सा निहायत अहम है। इसमें आपको मुशाहिदे की सलाहियत को बरोए लाना है और इसके ज़रिए नतीजे तक पहुंचना है। दस मिनट के बाद बर्तन पर रखा हुआ ढक्कन हटाइए और इसे थोड़ा तिरछा पकड़िए। देखिए क्या होता है। दूध पर जमी हुई चीज़ किस हैयत की है। इस चीज़ को एक तरफ कर दीजिए। दूध पर जमी हुई चीज़ और दूध की तपिश के फ़र्क को समझने की कोशिश कीजिए और दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब दीजिए। दूध को गर्म करते वक्त वो किस हालत में था? दूध में उबाल आते वक्त दूध में कौन सी चीज़ बरामद हो रही थी? ढक्कन, बर्तन के ढक्कन पर क्या जमा हो गया था? बताइए, दूध पर जमी हुई शय माए थी या ठोस? वो बर्तन के अंदर के दूध के मुकाबले में ठंडी थी या गर्म? ऐसा तजुर्बा और किन किन अशिया पर किया जा सकता है? आइए देखते हैं इन तमाम सवालात के जवाबात जुग़राफ़ियाई वजाहत की सूरत में। गर्म करने से पहले दूध पूरी तरह माए हालत में था। दूध में उबाल आने के बाद इसमें से भाप बाहर निकल रही थी। कुछ वक्फे के बाद दूध पर गाढ़ी बालाई दिखाई देती है। बालाई अंदर के दूध के मुकाबले में कम गर्म होती है। इस पर से ये बात कही जा सकती है कि बर्तन में बालाई की सतह पहले ठंडी हुई और इसके नीचे का दूध माए की शक्ल में ही गर्म रहा। कुछ ऐसा ही ज़मीन के ठंडे होने के अमल में हुआ होगा। यानी कि अब हम आते हैं दूध से ज़मीन के तरफ।
साइंसदान इस ख्याल से मुत्तफ़िक़ है कि ज़मीन का वजूद भी निज़ाम शमसी के साथ हुआ। इब्तिदा में ज़मीन तपते हुए गैस के गोले की तरह थी। अपने महवर पर घूमते घूमते वो ठंडी होती गई। ठंडा होने का अमल ऊपरी सतह से ज़मीन के मरकज़ की जानिब होने की वजह से ज़मीन का बैरूनी हिस्सा यानी क़श्र अर्ज़ ठंडा और सख्त होता गया, लेकिन अंदरूनी हिस्से में ज़्यादा हरारत थी जो सतह ज़मीन से अंदरूनी हिस्से की जानिब मुतवातर बढ़ती जा रही थी। नेज़ एक मखसूस गहराई में Zameen ka androni hissa नीम सयाली हालत में है, यानी कि हम देख रहे हैं कि हमारे Zameen ka androni hissa कैसा है। तो हमारी Zameen का ऊपरी हिस्सा जो है वो सर्द हो गया है, ठंडा होने की वजह से वो सख्त हो गया, लेकिन उसके अंदरूनी तौर पर जो गर्म सयाल था वो गर्म हालत में ही रहा। और अब देखते हैं इसके आगे क्या हुआ। Zameen ka androni hissa कैसा है इस बारे में आज भी इंसान के दिल में तजस्सुस मौजूद है। अब तक ज़मीन के अंदरूनी हिस्से को अमलन देखना मुमकिन नहीं हो पाया। इसकी वजह से माहिरीन अर्ज़ियात ने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुताला करके कुछ अंदाज़े लगाए हैं। इसके लिए आतिश फिशां से बाहर निकालने वाले मादों और ज़लज़लों का खुसूसी मुताला किया गया है। अब यहाँ आपको ये बात समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जिस तरीक़े से हम ज़मीन के अंदर पहुँचेंगे आपको महसूस होगा कि ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ता जा रहा है और यही वजह है कि साइंसदानों को आज भी उस मकाम तक पहुँचने में दिक्कत हो रही है। इसीलिए जब आतिश फिशां फटते हैं तो उसमें से जो सयाल बाहर आता है उन पर रिसर्च करके तहक़ीक़ात का अमल किया जा रहा है। आतिश फिशां के फटने से बाहर निकलने वाले मादों में इंतहाई गर्म सयाल लावा, गैस, भाप वगैरह शामिल होते हैं। लावे के सर्द होने पर आतिशी चट्टान बनती है। इसी के साथ साथ दर्जा हरारत, कसाफत, क़ुव्वत, क़ुव्वत सक़ल, क़ुव्वत दबाव के मुताले से लगाए गए अंदाज़ों की मदद से अंदरूनी हिस्से की साख्त समझ में आती है। मसलन कान में गहराई पर जाने में दर्जा हरारत में इजाफा पाया गया। आतिश फिशां के फटने से बाहर आने वाला लावा गर्म होता है। ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों में हर साल बेशुमार ज़लज़ले आते हैं, जिसकी वजह से ज़लज़ले की लहरें पैदा होती हैं। ये लहरें ज़मीन के अंदरूनी मरकज़ से सफ़र करती हैं। इनकी सिमत और रफ्तार का मुताला करके अंदरूनी हिस्से की साख्त के बारे में अंदाज़ा लगाया जा सकता है। क़श्र अर्ज़ का मुताला करने के लिए इंसान ने नलकी नुमा सुराख भी बनाए हैं, यानी ज़मीन के अंदर जो भी है इसका मुताला करने के लिए इंसान ने बहुत सारी रिसर्चेस और तहक़ीक़ात की हैं। आइए देखते हैं अब, क्या आप जानते हैं हमारी ज़मीन तकरीबन 460 करोड़ बरस पहले वजूद में आई। इब्तिदा में ज़मीन गैस की शक्ल में थी। हरारत के खारिज होने के अमल से वो धीरे धीरे ठंडी होती गई। ज़मीन पहले माए हालत में तब्दील हुई। बरसों बाद ज़मीन का इंतहाई बैरूनी हिस्सा पहले ठंडा होकर ठोस बन गया। ज़मीन के इसी ऊपरी हिस्से को क़श्र अर्ज़ कहते हैं। आज भी निज़ाम शमसी के बाज़ बैरूनी सय्यारे गैस की हालत में हैं।
अब हम देखेंगे ज़मीन के अंदरूनी हिस्से की साख्त। दर्ज ज़ैल सरगर्मी तलबा के दो ग्रोह में की जाए। हवाले के लिए सफ़ा ग्यारह की तस्वीर का इस्तेमाल कीजिए। सुर्ख, जर्द और नीले रंग के मिट्टी के गोले लीजिए जो बाज़ार में मिलते हैं। सुर्ख रंग का गोला कुछ बड़ा हो, जर्द रंग के गोले को फैला लें और इसमें पूरन पोली की तरह सुर्ख गोला भर दीजिए और अब इसकी शक्ल ठोस कुर्रवी बना दीजिए। अब नीले रंग के गोले को चपटा बनाकर इसमें जर्द रंग के गोले को दबाकर ठोस कुर्रवी शक्ल में बना लीजिए। ग्लोब की तरह अब इस मिट्टी के ठोस कुर्रवी शक्ल के गोले को जर्द रंग देकर इस पर बर आज़म बना लीजिए। अब मिट्टी का ग्लोब तैयार हो गया। ज़मीन की अंदरूनी हालत को देखने के लिए इस मिट्टी के कुर्रे को बीच में से आधा काट लीजिए। इस मिट्टी के कुर्रे के अंदर आपको ज़मीन के अंदरून की तरह मुख्तलिफ़ तहें नज़र आएंगी। इन तहों को अब आपको नाम देना है। अब हम देखते हैं जोग्राफियाई वजाहत। सतह ज़मीन से मरकज़ की जानिब होने वाली तब्दीलियों में बिलखुसूस हरारत, कसाफ़त का शुमार होता है। इन दोनों अज्जा की तब्दीली की बुनियाद पर ज़मीन की अंदरूनी हालत के दर्ज ज़ैल हिस्से तैयार होते हैं। यानी ज़मीन के अंदरूनी हिस्से में देखते हैं हम खशर अर्ज़, वस्ती खौल और मग़ज़। खशर अर्ज़ में बर आज़मी ग़िलाफ़ और बर आज़मी ग़िलाफ़ और बहर आज़मी ग़िलाफ़ आएंगे। वस्ती खौल में ज़ेरी वस्ती खौल, बाला वस्ती खौल और मग़ज़ में अंदरूनी मग़ज़ और बैरूनी मग़ज़। इस तस्वीर में देखिए, इस तस्वीर में देखिए, यहाँ पर आपको सबसे पहले बर आज़मी ग़िलाफ़ दिखाया गया है, जिसे सयाल या साइमा भी कहते हैं। उसके बाद उसे खशर अर्ज़ भी कहा जाता है। फिर है वस्ती खौल, उसके अंदर है बैरूनी मग़ज़ और सबसे आखिर में है अंदरूनी मग़ज़। इसे इस तरीक़े से भी समझाया गया है, जो हमने अभी आप देखा है प्रैक्टिकल करके वीडियो के ज़रिए। देखिए, इससे वही शक्ल आपको यहाँ पर दिखाई गई है कि किस तरीक़े से Zameen ka androni खोल बना हुआ है। खशर अर्ज़, ज़मीन के सबसे ऊपर का हिस्सा ठोस शक्ल का है, इसे खशर अर्ज़ कहते हैं। खशर अर्ज़ की मोटाई हर जगह यकसा नहीं है, इसकी औसत मोटाई 30 से 35 किलोमीटर है। बर्रे आज़मों के नीचे मोटाई किलोमीटर के दरमियान होती है। कोहिस्तानों में इलाकों में इसकी मोटाई 40 किलोमीटर से ज़्यादा और समंदरी फ़र्श के नीचे 10 किलोमीटर से भी कम होती है। यानी इस शक्ल में देखिए ज़मीन का खशर अर्ज़ आपको वाज़ेह होगा कि चट्टानी कुर्रा देखिए खशर अर्ज़ और वस्ती खौल जो कि 100 किलोमीटर तक है। उसके बाद आती है बारी ज़ेरी वस्ती खौल, उसके अंदरूनी खौल में बैरूनी मग़ज़ माए हालत में है और उसके बाद अंदरूनी मग़ज़ ठोस हालत में है और ज़मीन का मरकज़ जो कि तकरीबन 6371 किलोमीटर गहराई में मौजूद है।
इसकी मिसाल आप इस तरीके से ले सकते हैं कि अगर आपने बाज़ार से कोई तरबूज ख़रीद कर लाया है और तरबूज वाला जिसे चौकोन काट कर आपको दिखाता है निकाल के, सेम उसी तरह से यहाँ पर ज़मीन का ये एक टुकड़ा निकाल कर हमको दिखाया गया है कि अंदर मरकज़ तक पहुँचने में आपको कितनी सतहों का सामना करना पड़ेगा। सतह ज़मीन के नीचे जैसे जैसे गहराई में जाएं दर्जे हरारत में इजाफा होता जाता है। इसके बाद वस्ती खौल में दर्जे हरारत के बढ़ने से तनासुब में कमी वाक़ होती है, लेकिन मग़ज़ के इलाके में फिर से दर्जे हरारत में इजाफा होता है। ज़मीन के मरकज़ में पाँच हज़ार पाँच सौ से छः हज़ार सेल्सियस तक दर्जा हरारत होता है। क़श्र अर्ज़ वस्ती खौल और मग़ज़ के मुकाबले में बहुत कम मोटाई का है। इसके दो ज़ैली हिस्से हैं, जैसे हमने अभी शक्ल में वाज़ेह किया था आपको कि क़श्र अर्ज़ के दो हिस्से हैं, बर्र आज़म ग़िलाफ़ यानी सयाल। ये खुसूसन सिलिका और एल्यूमिनियम इन बुनियादी अनासिर से बना बने हैं। इन अनासिर की मकदार ज़्यादा होने की वजह से पहले इस तह को सयाल कहा जाता था। चट्टानी कुर्रे की कसाफत दो अशारिया पैंसठ से दो अशारिया नब्बे ग्राम मुकबसम है। इसकी औसत मोटाई तीस किलोमीटर है। इस तह में उमूमन ग्रेनाइट चट्टानें ही पाई जाती हैं। इसके बाद जो दूसरा हमने देखा था बर आज़म ग़िलाफ़ या जिसे साइमा कहा जाता है, क़श्र अर्ज़ की ये दूसरी तह है। यह तह सिलिका और मैग्नीशियम के आमेज़े से बनी हुई है। पहले इसे साइमा कहा जाता था। इस तह की औसत मोटाई सात से दस किलोमीटर है। बर आज़म ग़िलाफ़ की कसाफत दो अशारिया नौ ग्राम मुकबसम है और तीन अशारिया तीन ग्राम मुकबसम है। इस तह में उमूमन बसाल्ट और गेब्रो की चट्टानें पाई जाती हैं। अब देखेंगे क्या आप जानते हैं, साइंसदां कॉनरेड ने तहक़ीक़ की थी कि बर आज़म ग़िलाफ़ और बहर आज़म ग़िलाफ़ की कसाफत में अदम तसलसुल है, इसीलिए इस फ़र्क को कॉनरेड फ़र्क कहते हैं। क़श्र अर्ज़ और वस्ती खौल में भी फ़र्क है। इस फ़र्क की तहक़ीक़ जिस साइंसदान ने की इसका नाम मोहरोविस्क था, इसलिए इस फ़र्क को मोहो फ़र्क कहते हैं। वस्ती खौल और मग़ज़ के दरमियान फ़र्क है। साइंसदां गिटनबर्ग ने इस फ़र्क की तहक़ीक़ की थी, इसीलिए इस फ़र्क को गिटनबर्ग फ़र्क का नाम दिया है। यानी जो भी हमारे पास इस्तिलाहात हासिल हुई है उन इस्तिलाहात को किन साइंसदानों के नाम से जोड़ा गया है, यहाँ पर आपको उसकी तफसीली मालूमात दी हुई है। अब हम देखते हैं ज़मीन का वस्ती खौल। क़श्र अर्ज़ के नीचे वस्ती खौल की तह पाई जाती है। वस्ती खौल के दो ज़ैली हिस्से हैं, बाला वस्ती खौल और ज़ेरी वस्ती खौल। बाला वस्ती खौल ज़्यादा मुहर्रिक मुतहर्रिक होता है। इसी तह में लावा जमा होता है। आतिश फिशा फटने पर यह लावा ज़मीन की सतह पर आ जाता है। वस्ती खौल की इस तह को कमज़ोर वस्ती खौल भी कहते हैं। ज़लज़लों के मराकिज़ भी उमूमन इसी तह में पाए जाते हैं। ज़मीन से तकरीबन बयालीस किलोमीटर की गहराई के बाद ये तह शुरू होती है। वस्ती खौल में होने वाली ज़बरदस्त हरकत की वजह से सतह ज़मीन पर पहाड़, शिगाफ, वादियाँ बनती है, आतिश फिशा फटते हैं और ज़लज़ले आते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक इस तह में चौबीस सौ से उनतीस सौ किलोमीटर तक की गहराई का दर्जा हरारत दो हज़ार दो सौ सेल्सियस से पच्चीस सौ सेल्सियस तक हो सकता है।
यहाँ की चट्टानों की साख्त और कसाफत में अचानक तब्दीली हो जाती है। माहिरीन का अंदाज़ा है कि इस तह की गहराई 2870 किलोमीटर होगी। इस तह की औसत कसाफत चार अशारिया पाँच ग्राम मुकब है और गहराई के मुताबिक कसाफत बढ़ती जाती है। इसकी वजह से बढ़ता हुआ दबाव है, इसकी वजह बढ़ता हुआ दबाव है। ज़ेरी वस्ती खोल की कसाफत पाँच अशारिया सात ग्राम मुकब है। अब हम देखते हैं मग़ज़। सतह ज़मीन से अंदाज़न उनतीस सौ किलोमीटर गहराई के नीचे मग़ज़ का हिस्सा शुरू होता है। वस्ती खोल के नीचे और ज़मीन के मरकज़ तक का ये हिस्सा मग़ज़ है। मग़ज़ की मोटाई तीन हज़ार चार सौ इकतालीस किलोमीटर है। अंदरूनी मग़ज़ और बैरूनी मग़ज़ इस तह के दो हिस्से तस्लीम किए गए हैं। बैरूनी मग़ज़ देखते हैं हम। बैरूनी मग़ज़ सतह ज़मीन से उनतीस सौ किलोमीटर से पाँच हज़ार एक सौ किलोमीटर तक की गहराई तक पाया जाता है। ज़लज़ले की सानवी लहरें इस हिस्से से नहीं गुजर सकती। ये हिस्सा सयाल होने की वजह से ज़लज़ले की लहरें यहाँ जज्ब हो जाती हैं। माहिरीन ने यह अंदाज़ा लगाया है कि शायद मग़ज़ का ये हिस्सा सयाल या नीम सयाल रहा होगा। ज़लज़ले की इब्तदाई लहरें अलबत्ता इस हिस्से से गुजर सकती हैं, लेकिन यहाँ इनकी रफ्तार सुस्त हो जाती है। बैरूनी मग़ज़ की कसाफत नौ अशारिया आठ ग्राम मुकब है। इस बैरूनी सयाल मग़ज़ का दर्जा हरारत तकरीबन पाँच हज़ार सेल्सियस है। ज़मीन के अंदरूनी हिस्से का बैरूनी मग़ज़ सयाल मादों से बना हुआ है और इस तह में लोहे की कशधात की कसरत है। इससे मुतालिक हम सब सीख चुके हैं। बैरूनी मग़ज़ की सयाल हालत की वजह से इस हिस्से में उमूदी लहरें पैदा होती है। इस तह की ये एक और खुसूसियत है। बैरूनी और अंदरूनी मग़ज़ में पाई जाने वाली हरारत के दरमियान के फ़र्क से की वजह से उमूदी लहरें पैदा होती हैं। ज़मीन की महवरी गर्दिश की वजह से इन लहरों को लट्टू की तरह रफ्तार हासिल हो जाती है। सयाल मादनियात की वजह से डोलते हुए लट्टू की तरह हरकत करने वाली इन लहरों में बिजली पैदा होती है और मक़नातीसी क़ुव्वत का मैदान तैयार होता है। इसे ज़मीनी कशिश या तबई जनरेटर भी कहते हैं। ज़मीन का ये मक़नातीसी मैदान सैयारा ज़मीन के बाहर भी बहुत दूर तक असर करता है। इसीलिए इस मक़नातीसी मैदान की वजह से ज़मीन के अतराफ़ एक किस्म का ग़िलाफ़ तैयार हो जाता है। इस ग़िलाफ़ की वजह से सूरज की सिमत से आने वाली बाद शमसी से कुर्रे हवा की हिफाजत होती है। ज़मीन पर तैयार होने वाले इस मक़नातीसी मैदान को मक़नातीसी कुर्रा भी कहते हैं। ज़मीन का ये पांचवा कुर्रा निहायत अहम है। शक्ल का मुशाहिदा करके इसे समझते हैं। यानी आप ये बात समझ लीजिए कि ज़मीन के अंदर मौजूद सयाल में मक़नातीसी लहरें उठती है और उसी वजह से उसका मक़नातीसी मैदान तैयार होता है। यानी ज़मीन पर जो भी चीज़ टिकी हुई है वो इसी क़ुव्वत की वजह से टिकी हुई है। आइए देखते हैं इस शक्ल के ज़रिए। यहाँ पर देखिए ज़मीन दिखाई हुई है और उसके अतराफ पूरा मक़नातीसी मैदान है और सूरज की, सूरज से आने वाली बाद शमसी शुआओं से इसकी हिफाजत हो रही है इस मैदान की वजह से। या अंदरूनी मग़ज़ अंदरूनी मग़ज़ सतह ज़मीन के नीचे 5150 किलोमीटर से 6371 किलोमीटर तक पाया जाता है। ये ज़मीन के अंदरून का सब मरकज़ी हिस्सा है और ठोस शक्ल का है। इस ठोस कुर्रे की कसाफत तकरीबन तेरह अशारिया तीन ग्राम मुकब सम होती है। इस तह में ख़ास तौर पर लोहा और कुछ मिकदार में निकिल जैसी मादनियात पाई जाती है, इसीलिए इसे नाइफ कह, भी कहते हैं। मग़ज़ में मादनियात ज़बरदस्त दबाव के तहत ज़ेर असर रहने की वजह से अंदरूनी ठोस मग़ज़ ठोस शक्ल में है। यहाँ का दर्ज हरारत तकरीबन सूरज के सतही दर्ज हरारत के बराबर है, यानी कि जो सूरज के बाहर का दर्ज हरारत है, ज़मीन के अंदर भी उतनी ही दर्ज हरारत पाई जाती है। इसके बाद जो आपको यहाँ की शक्ल दी हुई है, ज़लज़ले की लहरों की रफ्तार के टेढ़ेपन का मुशाहिदा कीजिए। इसमें यह दिखाया गया है कि किस तरीके से ज़लज़ले की लहरें और उस जब वो अंदर से आती हैं तो ज़मीन के मुख्तलिफ़ हिस्सों पर किस तरीके से वो असरअंदाज होती हुई ज़मीन के खशर तक पहुंचती है। आपके लिए होमवर्क है कि इस शक्ल का बगौर मुशाहिदा करके कसाफत और टेढ़ेपन में फ़र्क तलाश कीजिए और उन्हें ज़ाहिर करने की कोशिश कीजिए।